नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. वृषभ राशि वालों, शुक्र का राशि परिवर्तन हो रहा है। शुक्र जो आपके भी राशि के स्वामी हैं और जब वो राशि परिवर्तन करेंगे, यानी अभी भी वो अपने ही घर में तुला राशि में विराजमान हैं और 11 दिसंबर 2020 यानी ये साल का अंतिम बार शुक्र राशि परिवर्तन करेंगे, अपने घर से निकलकर वृश्चिक राशि जो कि मंगल की राशि है यहाँ पर जाएँगे और वृषभ वालों के सप्तम भाव में। तो आपके जीवन पर इस परिवर्तन का क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम आपसे यही साझा करेंगे। शुक्र जो सभी प्रकार के सुख देने वाले ग्रह माने जाते हैं और वैदिक ज्योतिष में सबसे ज़्यादा शुभ ग्रह भी है। ऐसा माना जाता है कि शुक्र अगर अनुकूल हो तो जीवन में प्रेम बढ़ता है, आनंद बढ़ता है, भौतिक सुख बढ़ता है और खासकर पुरुषों के कुंडली में शुक्र से ही विवाह के बारे में जाना जाता है। शुक्र अगर जरा भी अच्छा हो तो विवाह चल ही जाता है। और जब शुक्र 11 दिसंबर की सुबह पाँच बजकर चार मिनट पर आपके विवाह भाव में पहुंचेंगे, तब आपके जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। देखिए, शुक्र चूंकि आपके राशि के स्वामी हैं और इसके साथ ही आपके छठे भाव के भी स्वामी हैं। जब वृश्चिक राशि में गोचर करेंगे विवाह भाव में, जहां से हम पार्टनरशिप के बारे में जानते हैं, आयात निर्यात या फिर दीर्घकालीन पार्टनरशिप का भाव है और दाम्पत्य जीवन का भी भाव है। सामाजिक रूप से आपकी जो छवि है वो कैसा रहेगा, ये भी सप्तम भाव से ही जाना जाता है। और जब शुक्र सप्तम भाव में आएंगे तब जीवन में हर तरफ से सकारात्मक शुभ सूचनाएं लेकर आएंगे। आपका स्वास्थ्य में जो परेशानी थी, जो मानसिक टेंशन था, उससे मुक्ति मिलेगी। पुरानी तमाम चली आ रही समस्या, स्वास्थ्य समस्या से मुक्ति मिलेगी और आपका व्यक्तित्व, आपकी वाणी और ज़्यादा आकर्षण यानी आकर्षक बढ़ेगा। लोग आपकी तरफ बरबसी खींचे आएंगे। यहाँ तक कि आपके जो एक आकर्षण का, वैसे भी जो वृषभ राशि आकर्षण की राशि है, तो यहाँ पर चूंकि आकर्षण स्क्वायर हो जाएगा बहुत ही ज़्यादा आपकी वाणी से, व्यक्तित्व से, चेहरे से, तो बरबस ही तमाम कार्य आपके पूरे हो जाएंगे। चाहे आप व्यापारी हैं, आप जॉब करते हैं, आपका जो व्यक्तित्व है लोगों को अपनी तरफ खींचेगा और इससे लोगों का सहयोग मिलेगा और आपके तमाम कार्य आसानी से बनते चले जाएंगे। धन के मामलों में भी ये समय अच्छा है, खासकर जो व्यापारी हैं उनको लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। पार्टनरशिप में कोई काम करते हैं तो संबंधों में मजबूती आएगी और पैसा भी आ रहा है। तो शुक्र का ये परिवर्तन आपको व्यवसाय को आगे बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया रहेगा।
दाम्पत्य जीवन के लिए भी अच्छा है क्योंकि रिश्तों में प्रेम बढ़ेगा। और यहाँ पर एक बार जो थोड़ा सा छठे भाव में रहकर जो परेशानी थी उससे मुक्ति मिलेगी। कुछ शत्रु विरोधी एक्टिव हैं, आपको परेशान कर सकते हैं, इस पर आपको बहुत ध्यान देना होगा। आंखें बंद कर किसी पर भरोसा ना करें। अपने व्यक्तित्व को निखारने के लिए आप जितना कर सकते हैं कीजिए। अगर आपके अंदर कोई हुनर है तो वो भी सामने आएगा और समाज में आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी। क्योंकि शुक्र के अच्छे प्रभाव बढ़ने से आपके जीवन में खुशियां आ रही है। आप चाहें तो शुक्र को और मजबूत करने के लिए, क्योंकि ये आपके राशि के स्वामी हैं, आपको एक ओपल शुक्रवार के दिन शाम के समय चांदी की अंगूठी में, इंडेक्स फिंगर में या फिर रिंग फिंगर में जरूर धारण करना चाहिए, या फिर ओम सुं शुक्राय नमः का जप करें तो इससे भी लाभ होगा। हम फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।